देश के हर कौने में एक ही सूर है और उस सूर में मत्रत देश का भी सूर है पिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार साथियों आज मोदी पहले जब भी आता था तो कुछ लोग कुछ लेकर के आता था कुछ लोग कुछ देने के लिए आता था कभी ये योजना, कभी वो योजना, कभी ये विकास का काम, कभी वो विकास का का आज मैं देने के लिए नहीं आया हूँ आज मैं आप से कुछ मांगने के लिए आया हूँ सर जुका करके मांगने के लिए आया हूँ मेरे लिए नहीं आपके बच्चों के उजवल भविश के लिए मांगने के लिए आया मैं आज आपके पास मांगने के लिए आया हूँ देश के उजवल भविश के लिए मांगने के लिए आया मैं आज आपसे मांगने के लिए आया हूँ विक्सीज भारत के संकल्प को साकार करने के लिए कुछ मांगने के लिए आया और मैं आप से मांगता हूँ आपके आशिरवाद मुझे आपके आशिरवाद चाहिए आपके आशिरवाद ये मेरी बहुत बड़ी पूंजी है जनता जनारदन इश्वर का रूप होती है और जब जनता जनारदन आशिरवाद देती है तो आशिरवाद स्वयम इश्वर के आशिरवाद होते है और ये आशिरवाद देने का एकी तरीका इंदिनों है कि आप कमल के निशान पर बटन दबा करके आपका आशिरवाद मोदी को पहुचाईए पहुचाएंगे भारी मतदान करेंगे ये आपका वोट ही है जिसने पिछले दस वरसों में देश को तेज विकास की कारंटी दी है कि आपके एक वोट ने भारत को दुनिया की पांच भी सबसे बड़ी अर्थे वबस्ता बना दिया आपको पता है ना दुनिया में मैं जब आपने मुझे काम दिया उसके पहले 11 नमबर पर ते और इतने कम समय में हम पांच नमबर पर पहुच गए किसके कारण रहे मोधी के और नहीं आपके यствен के कारण हो गया है यह आपके वोट की ताकत है और मैं आज आपके वोट वोट की तागत का आपको साख्षातकार कराने के लिए आया आपको आपके एक वोट ने विदेशों में भारत का डंका पजा दिया आपके वोट ने सीमा पर से हमें आख दिखाने वाले तुश्मन के होस्ठिकाने लगा दिये और ये आपका ही एक वोट है जिसने अयोध्या में पांसो साल के इंतजार के बाद राम लला को भव्य मंदिर में विराजमान कराया बेटा आप वो फोटो लेकर के नीचे बैठ जाएए पीछे लोगों को दिखता नहीं है अब बैठ जाएए जाए श्री राम और इन दस वर्षों में ये जो काम हुआ है वो तो केवल एक ट्रेलर है ट्रेलर अभी तो मुझे देश को मत्यप्रदेश को बहुत आगे लेकर के जाना है हमारे मुख्यमंत्री बाई मोहन यादव जी और उनकी पूरी टीम जब से सरकार समाली है वो भी MPK विकास को और नई शक्ती से जुटे हुए है दाथियों बेतूल देश की एकता अखंता के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाने वाले बीदों की धर्थी है आदिवासी क्रांतिकारी सरदार गंजन सीजी कोर्पू और सरदार विस्तु सीजी गौन उनके योगदान को कभी भी बुलाया नहीं जा सकता लेकिन एक कॉंग्रेस कॉंग्रेस ने कभी आदिवासी समाचे युसकिस योगदान को स्विकार ही नहीं किया इस भाजपा है जिसने भगवान विर्शा मुंडा के जन्म दिवस को राष्ट्रिय जन जातिय गवरव दिवस गोशित किया भाजपा सरकार में ही लाखों आदिवसी भाईयों महनों को वन अधिकार का पट्टा दिया गया है इन 10 वर्षों में पीएम आवास, उजवला सिलिंडर, बैंक खाते और मुप्त इलाज जैसे अनेक काम हुए हैं इन कारियों ने आदिवसी समाज की हमारी माताओं, बहनों, बेटियों के जीवन से बहुत सी मुश्किले कम कर दी है साथियों, अगर सहकार की नीतियां सही हो, तो अन दाता क्या कर सकता है, ये बैतूल के किसानों ने करके दिखाया है इस खिशेत्र में, रभी और मुंग की फसलों का उत्पादन, जिस प्रकार से बढ़ा है, मैं हेलिकॉप्टर से उतर करके यहां पहुँचा, चारों तरफ मुंग, मुंग, मुंग की बात हो रही है और यहां भी तोफा दिया, तो मुंग का ही दिया और इसमें, सवान नदी पर बने डेम का, बहुत बड़ा योगदान है अर्दा में, मोरन, गंजाल, संयुक्त, सिटाई परियोजा पर भी, काम शुरू हो चुका है आज MPK, 80,000,000 से अधिक किसानों को, हमारी सरकार, PM किसान सम्मान निदिवी दे रही है बैतूल, इंदोर, फोर्लेन, हाईवे जैसी सडके भी, बैतूल के किसानों और लोगों के लिए, कई बड़े आवसर खोल देगी साथियों, 24 के इस चुनाव ने, कॉंग्रेस पार्टी की कलाई, देश के सामने खोल कर रख दी है कॉंग्रेस का हिडन एजंडा, खतरनाक हिडन एजंडा, अब खुल करके, देश के सामने आ चुका है सेक्लरिजम के नाम पर, वोट बैंक की राजनिती करने वाली, टॉंग करने वाली, कॉंग्रेस ने, सामाजी की न्याय की, मुल्भुद भावना की भी हत्या कर दी है अब यह खुल कर सामने आ गया है, कि कॉंग्रेस पार्टी, दलीतों, पिछडों, आधी वास्यों से, कितनी जादा नफ्रत करती है साथियों, आज आधी के बाद, कॉंग्रेस का सबसे बड़ा विरोत, बाबा साब आमबेड करने किया था बाबा साब दूर का देख सकते थे, कॉंग्रेस देश को कैसे पतन के रह पर ले जा रही है, यह बाबा साब ने उस समय देख लिया था यह बाबा साब आमबेड कर ही थे, जिनों ने धर्म के आधार पर आरक्षन दिये जाने का कड़ा विरोत किया था हमारे समिदान निरमाताओं ने लमबे समय तक इसकी चर्चा की थी, हर प्रकार के दिमाग अपलाई किये थे और हमारे समिधान निर्माताओं ने मिल करके धर्म के आधार पर आरचन नहीं दे सकते ये निर्मे किया था ये हमारे समिधान की मूल भावना थी लेकिन कॉंग्रेस के कारणा में वो समिधान की मूल भावना के भी खिलाप है लेकिन कॉंग्रेस हमेशा बाबा साब के सम्मिधान को मिटाने और SC, SC, OBC के आरक्षन को छीनने की कोशिस करती रही है कॉंग्रेस, SC, SC, OBC से आरक्षन छीन कर उसे अपने खासमखास प्रियर वोट बैंक को देना चाहती है जब केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी, तब उन्होंने सबसे पहले आंध्र प्रदेश में धर्म आधारित आरक्षन की शुरुवात की थी लेकिन तब कॉंग्रेस अपने मनसुबों में पूरी तरह काम्याब नहीं हो पाई थी लेकिन भाई और बहनों कॉंग्रेस पार्टी अभी भी वो खेल खेलना चाहती है चोरी छुपी से करना चाहती है परदे के पीशे रह करके देश वास्यों की आंख में धुल जौंट करके वो खेल खेलना चाहती है कॉंग्रेस ने करना टका में यह जड़ा मेरे भाई बेंट सुन लीजिए बराबर कैसा पाप किया इन्होंने करना टका में OBC को जो आरक्षण मिलता है उस OBC के कोटे से आरक्षण का हिस्सा चीनने के लिए पिछले दिर्वाजे से जोरी करने के लिए उन्होंने करना टका में जितने मुसल्मान हैं सभी मुसल्मानों को OBC बना दिया और OBC के लिए मिला हुआ आरक्षा उसको छीनने का पक्का शर्यंत्र पूरा कर दिया कॉंग्रेस की ये हरकत पूरे देश के OBC समाज के लिए खत्रे की गंटी है अपने मैनिफेस्टों में अभी कॉंग्रेस लगातार दर्म आधारित आरक्षान की बात कर रही है तेलंगणा के कॉंग्रेस के मुक्यमंत्री ने अभी हाल ही मैं नाम लेकर कहा है कि वो मुसलमानों को आरक्षान दिलवा कर रहेंगे साथियों कॉंग्रेस अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है अब कॉंग्रेस ने देश के लोगों की संपत्ति छीन कर उसे भी अपने वोट बैंक को मजबूत करने की तैयारी शुरू की है अगर किसी के पास एक से ज़्यादा गाड़ी एक से ज़्यादा मोटर साइकल एक से ज़्यादा गर होगा तो कॉंग्रेस कहती है कि हम ऐसा कानून बनाएंगे कि आपका जो एक से अधिक है वो कॉंग्रेस की सरकार छीन लेंगी जब तकर लेंगी आपका गाउं में घर है, बच्चे बड़े हो रहे हैं, शहर में एक घर बनवा लिया, तब कॉंग्रेज कहती है, वो ऐसा कानून लाएंगे, एक ही घर रख सकते हो, दो है तो एक दे दो, ताकि वो अपने खास लोगों को बांटना चाहते हैं वो कहते हैं, एक्सरे करेंगे, एक्सरे देश का, और देश की महिलाओं के पास कितने गहने हैं, उसकी भी जाच कराई जाएगी, किस महिला के पास कितना स्त्री धन हैं, उसकी भी जाच कराई जाएगी, मंगल सुत्रक कैसे छिन लिया जाए, उसकी योजना बनाए जाएगी, ये साब संपत्ती सोना चांदी चीनकार कॉंग्रेस अपनी वोट मेंक मजबूत करने के खेल खेल रही है और इस बात का वो कॉंग्रेस के नेता अपनी रेलियों में खुला एलान कर रहे है आप मुझे बताइए आप अपनी संपत्ती किसी को भी छिनने देंगे क्या? आप माप करेंगे क्या? साथियों कॉंग्रेस कैसे आपकी संपत्ती को लूटना चाहती है इसका एक और उदारण आदेश के सामने आया है कॉंग्रेस के शहजादे के सलाकार कॉंग्रेस के बड़े नेता ने कहा है कि भारत में इनहरिटन्स टैक्स लगना चाहिए आपके दादा दादी माता पिता ने जो कुछ भी बचाया है और उनके सुर्गवास के बाद जो आपको मिलेगा उसमें से आधा कॉंग्रेस सरकार हड़ब करना चाहती है बताइए आपके मात पिता ने जो महनत करके कमाई करके आपके लिए छोड़ा है वो उस पर आपका क्या ऐसा सोचने वावारी कॉंगेस को सता में आने देंगे कैसी यह 5 civत कर NATO, ऊ सीङ司 Championships के वकालत की थी, कॉंग्रेस के ये तब के एक बड़े मंति ने प्लानिंग कमिशन में कहा था, कि इन हरिटेंट टेक्स का विचार किया जाए, विरासत पर टेक्स लगाने की, कॉंग्रेस की पुरानी इच्छा से, कॉंग्रेस इंकार नहीं कर सकती, साथियों हमारे देश में मेहनत करके, थोड़ा थोड़ा बजा कर, आने वाली पीजियों के लिए, कुछ ना कुछ संपती छोड़कर जाने की परमपरा है, कितना ही गरिप क्यों न हो, लेकिन दादा सोचेगा, दादी सोचेगी, नाना सोचेगा, नानी सोचेगी, एक आज अ मुसीबत के समाइबे भी निकाल करके खर्च नहीं करते हैं, क्यों? उनके मन में यही इच्छा रहती है, कि जाओं तो बच्चों के लिए कुछ छोड़ करके जाओं, अब ये लोग कह रहे हैं, अब जो छोड़ोगे न, उस पर आदा हिस्सा हमारा रहेगा, क्या आप ये म मंत्र है, आप ये मंत्र याद रखना कॉंग्रेस का, और घर घर जागे बताना, ये क्या मंत्र है कॉंग्रेस का, कॉंग्रेस का मंत्र है, कॉंग्रेस की लूट, जिन्दकी के साथ भी लूट, और जिन्दकी के बाद भी लूट, जिन्दकी के साथ भी, जिन्दकी के साथ जिन्दकी के बाद भी जिन्दकी के बाद भी ये है कॉंग्रेस इसलिए आपको कॉंग्रेस से बहुत सावधान रहना है साथियों आज चप्तेश 25 साल के लक्षों पर काम कर रहा है अगले 5 साल का रोड में बना रहा है और सरकार में आने के बाद पहले 100 दिन के दिनों पर काम हो रहा है तो इंडी गडबंदन वाले भी अपनी ढफली अपना राग आलाप रहे है आपको ये सुनकर हसी भी आ जाएगी और डर भी लगेगा कुछ मिडिया रिपोर्ट में आया है कि इंडी गडबंदन वालों में चर्चा चल रही है क्योंकि मोधी बार बार पुछता है कि बताओ बैई कि इतना बड़ा देश को सुपरत करें कि इतना बड़ा देश किसी को सुपरत कर सकते हो क्या यह लोग नाम बताने को त्यार नहीं है यह लोग तो बता जिए अवे मोधी है बताओ आपको देना है तो यह मोधी है जी जी कहा नहीं कहा आपके सामने नाम है ना दूसरी तरम नाम ही नहीं है इतना बड़ा देश को लोग इसका जबाब दून रहे हैं जबाब मिल नहीं चाहिऀ सब रहा था लेकिन अभी कुछ मेडिया रिपोर्ट में आया है कि मोधी बार-बार पूछ रहा है कि बताओ तुम्हारा नेता कौन दिसको किसको सुप्रूत करें तो बोलते हैं उन्होंने फॉर्मिला बनाई है उन्होंने फॉर्मिला बनाई है कि कौन पदामिंद्र बनेगा कहा जा रहा है, कि ये लोग one year one p.m formula बना रहे हैं, यानि एक साल एक p.m, दूसरे साल दूसरा पी m, तीसरे साल तीसरा पी m, चोथे साल चोथा p.m, पांचवे साल पांचवा p.m. बताओ बहे देश का। जो बोली बढ़िड़ेगा एक साल बैठेगा और मजा क्या होग Geral, जे बैठेगा ना, चार लोगों कूरसी की एतांग पकड़ करके बैठ जाएंगे और मोके की तलास में रहेगाए कि इसका साल कुरा क्ब होता है उसको हिलाते रहेंगे भाई यो भेनों यूं तो जो सुनने के बात लगता है कि या तो साइद मुंगेरिलाल के सपने ज़ता होगा लेकिन साथियों मैं आपको जागरित करना चाहता हूँ मैं चेताना चाहता हूँ ये मुंगेरिलाल के हसीन सपने कहावत कह करके सो जाने वाला मुद्दा नहीं है ये बहुत दरावना खेल है ये देश को तबाह करने वाला खेल है ये सपना हसीन नहीं है ये आपके सपनों को चूर चूर करने वाला खेल है दोस्तों और इसले जाग जाएए चेत जाईए आपके वोट की ताकत समझे मेरे प्यारे भाईयों भेनों देश को बचाने के लिए आप आगे आईए जो रिल्स में सोचल मीडिया पर लोग मजाग में कहते हैं उस पर इंडी गड़ बंदन बहुत गंबीरता से विचार कर रहा है आप मुझे बताईए आप इस एक साल एक पीम वाले फॉर्मूले से सहमत है क्या पांच साल में पांच पीम आपको मंजूर है क्या क्या देश को ऐसे परिस्टिती में छोड़ सकते है क्या तो दुनिया के लोग मजाग उड़ाएंगे क्या तो दुनिया में देश का जो आज नाम बना है वो धनास से नीचे आएगा और नहीं आएगा यह जो चंद्रयान बेजा है अब गंगर्यान बेजना है वो जाप आएगा क्या साथ क्यों साइ साथ माई को हमारे इस छेत्र में चुनाव है विदिशा में उमीदवार है हमारे भाई सिवराज जी और यहां पर उमीदवार है हमारे दुर्गादास बुईके जी यह दोड़ों मेरे साथ ही संगेठन में मैं सिवराज साथ काम करते थे बीए मुझके मंतरी थे मैं भी मुझके मंतरी था हम साथ काम करते थे वो पार्लामेंट में गए थे तब में पहा मंतरी के नादे साथ में काम करते थे अब फिर मैं एक बार उनको ले जाना चाहता हू और उईके जी उईके जी पार्लामेंट में मेरे बहुत अच्छे साथी रहेंगी मेरे हर छोटे मोटे कामों की चिंता यह हमारे दुर्गादाची करते थे इन दोनों को भारी बतों से चीताना है और बड़ी संग्या में आप जिता करके जब उनको वोट देते हैं वो मोदी को शक्ति देता है जब आम उनको वोट देते हैं तो वोट मोदी को पहुंचता है और इसलिए मोदी को मजबुद बनाने के लिए आप मतदान करें और इसके लिए जादा से जादा मतदान होना चाहिए कराओगे गर गर जाओगे मतदाताओं को मिलोगे मतदान कराने के लिए कहोगे उनको कहना आपका मतदान मोदी के लिए आशिरवाद है कहोगे आपका मतदान मोदी के लिए आशिरवाद है कहोगे फोलिंग मुझ जितोगे मेरा एक और अनुरोध है करोगे करोगे बहुत लोग है जो यहां नहीं आए जब मैं संगठन का काम करता था तो और नीचे तक जाता था लोगों को रामरम करके आता था लेकिन अब जान नहीं पाता हूँ देज़बर में दोड़ना पड़ता है तो बहुत कम लोगों को मिल पाता हूँ लागफों लोग रहे जाते हैं, लेकिन आप मेरे अपने हैं, तो एक काम बताओं मैं आपको, आप करोगे, मेरे अपने हैं, वो बता दे करेंगे, जो बांते हैं, वो मेरे हैं, वो बता दे करेंगे, फट्का करेंगे, एक काम करना, जो लोग यहां नहीं पहुंचे हैं, उन गर जाके पहुचा देंगे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद